Hello students, welcome to mind nurture. मैं हूं कृष्णा। कैसे हैं आप सब लोग? मस्त, बढ़िया। चलो स्टार्ट करते हैं आज हम लोग community pharmacy एंड मैनेजमेंट का चैप्टर नंबर फाइव का लेक्चर नंबर थर्ड, जो कि लास्ट लेक्चर भी है इस चैप्टर का, ठीक है ना। तो यहां पे जो हम पढ़ने वाले हैं बेटा, अगेन इसके बारे में आप लोगों ने देखा होगा, ठीक है। कई बार आप लोग कोई मेडिसिन लेके आते हैं, उसके अंदर एक छोटा सा पर्चा निकलता है, ठीक है, पर्चा निकलता है अक्सर, वही पर्चे की हम उसी पर्चे के बारे में बात होने वाली है, ठीक है ना। याद आया? दिमाग घुमाओ फटाफट। कभी ना कभी कोई मेडिसिन लाए होगे और उस मेडिसिन के अंदर एक बड़ा, कई बार कुछ मेडिसिन ऐसी होती हैं, कई बार जब हैवी कोई लंबी बीमारी होती है, कोई अलग सी मेडिसिन आती है, मतलब अलग से मतलब रोजमर्रा वाली नहीं होती है, तो उसके अंदर एक बड़ा, काफी बड़ा खर्रा सा निकलता है, है ना, पर्चा सा निकलता है। उसी पर्चे के बारे में सारी बातें होने वाली हैं। उसी को हम लोग कहते हैं patient package inserts. इंसर्ट मतलब डालना पैकेज के अंदर, जो पैकेज दवाई का पैकेज है उसके अंदर डालना क्या पेशेंट के लिए, एक कोई पेशेंट के पर्पस से, एक पेशेंट के पर्पस से नहीं होता एक्चुअली, पेशेंट के पर्पस से के लिए भी होता है। एक्चुअली दो टाइप के होते हैं। एक जो खर्रा होता है उसके अंदर बहुत ही ज्यादा साइंटिफिक चीजें लिखी होती है जो कि स्पेशली डॉक्टर के पर्पस से होती हैं। कई बार क्या होता है, नए नए डॉक्टर्स होते हैं, है ना, नए नए मतलब नए नए मतलब इन द सेंस नए नए फील्ड में आए हुए हैं, तो कई बार इंफॉर्मेशन भूल जाते हैं या कोई चीज होती है नहीं पता होता मेडिसिन के बारे में, तो उस खर्रे को खोल करके उसको क्या ले सकते हैं, इंफॉर्मेशन ले सकते हैं। प्लस एक होता है हमारे पास specially for patient, patient information leaflet. ये खास पेशेंट के लिए ही डाली जाती है, जिसके अंदर डोज वगैरह कब डालना है, कैसे डालना है, वो सब बातें लिखी होती हैं, है ना। फार्मासिस्ट तो बताता ही है, अगर पेशेंट भूल जाए तो उसके अंदर जो लिफाफा निकलता है, लिफाफा बोल रहा हूँ सॉरी, जो पेज निकलता है, खर्रा निकलता है, उसके अंदर सारी बातें लिखी होती हैं, ठीक है। अब की बार कभी अगर वो मिले आपको पर्चा तो उसको पढ़ना जरूर, और दो टाइप के पर्चे मिलेंगे, उन दोनों को हम यहां पे डिस्कस करने वाले हैं। बात क्लियर हो गई? तो देखो इंट्रोडक्शन की बात करें अगर हम लोग, तो इंट्रोडक्शन क्या कह रहा है, पैकेज इंसर्ट्स। पैकेज इंसर्ट्स मतलब जो चीजें पैकेज के अंदर, इंसर्ट मतलब डालना, कोई चीज अंदर डालना, पैकेज, पैकेज के अंदर डालना। तो जो पैकेज के अंदर डाला जाता है एक लिखा हुआ कागज, जिसको हमने बोल दिया है document. Package insert is a document, एक प्रकार का डॉक्यूमेंट होता है, approved by administrative licensing authority. जो उस मैन्युफैक्चरिंग करने के लिए, दवाई को मैन्युफैक्चर करने के लिए जो लाइसेंसिंग अथॉरिटी होती है वो इस पर्चे को पहले अप्रूव करती है, ठीक है ना। Which is provided with the package of drug, और ये पर्चा ड्रग के साथ आपको प्रोवाइड किया जाता है, ठीक है। तो कहीं ना कहीं हमारे पास ये क्या आ रही है, इसकी डेफिनेशन आ रही है, ठीक है, अब वो क्या बता रहा है, अब package is primarily directed at prescribers. जो, आ, एक्चुअली होना चाहिए पैकेज इंसर्ट, जो पैकेज यहाँ पे होना चाहिए इंसर्ट, जो पैकेज इंसर्ट होता है is primarily directed at prescribers, ठीक है ना। उसमें एक्चुअली जो प्रिस्क्राइबर जो दवाइयाँ देता है उसके लिए निर्देश होते हैं एक्चुअल में, है ना। पेशेंट तो कई बार अनपढ़ भी होते हैं, नहीं समझ सकते लिखा हुआ चीज है, ठीक है। तो एक्चुअल में निर्देश उसके लिए होते हैं, is intended to be provide information for the safe and effective use of respective drug. और उस पर्चे में वो सारी बातें लिखी हुई हैं जो कि सेफ और इफेक्टिव यूज है ना, इज इंटेंडेड टू प्रोवाइड। उसकी जो मंशा है, वो जो पर्चा डाला गया है वो इस पर्पज से डाला गया है कि information, provide information for the safe and effective use, ताकि दवाई का सेफ और इफेक्टिव यूज हो सके उस ड्रग का। It is also known as prescription drug label, इसको हम लोग प्रिस्क्रिप्शन ड्रग लेबल भी कहते हैं और प्रिस्क्रिप्शन इंफॉर्मेशन भी कहते हैं, अलग अलग नाम है करके। तो मेरे ख्याल से बात समझ में आ गई होगी, ठीक है। जिन लोग अगर ये लेक्चर देख रहे हैं और हाथ में अगर घर में कोई दवाई वगैरह है, जो नई दवाई है, या मेडिकल स्टोर में बैठे हैं इस समय या हॉस्पिटल में है, तो फटाफट उसको खोलें और देखें उसके अंदर क्या-क्या चीजें दे रखी हैं, ठीक है। अब एग्जैक्ट डेफिनेशन की बात कर लें तो कहीं ना कहीं ये वर्ड भी हम लोग इंट्रोडक्शन वाला पार्ट है उसको डेफिनेशन में डाल सकते हैं, अदरवाइज डेफिनेशन हमारे पास जो एग्जैक्ट आती है वो ये है, patient package insert can be defined as an officially approved. Approved होती है बेटा ये, ऐसा नहीं कि कुछ भी मन से लिख के डाल दिया, ठीक है ना। ये क्या है, अप्रूव होती है, जैसे ऊपर बताया लाइसेंसिंग अथॉरिटी से अप्रूव करती है, एक टेक्निकल डॉक्यूमेंट होता है, ठीक है ना, ऑफिशियली अप्रूव्ड एक टेक्निकल डॉक्यूमेंट है ऑफ प्रिस्क्रिप्शन, जो प्रिस्क्रिप्शन है मतलब किस तरह से दवाई वगैरह लेनी है, और ओटीसी मेडिकेशन, जो प्रिस्क्राइब मेडिसिन है उसके लिए हो सकता है, या ओटीसी मेडिकेशन है, जो ओटीसी होता है उसमें कई बार है ना पेशेंट को नहीं पता तो यूज कैसे करना है, ओवर द काउंटर मेडिसिन जो होती है, तो उसके अंदर एक पर्चा पड़ा रहता है, उसको देख करके पेशेंट यूज कर सकता है। Containing information about that medication, जिसके उस पर्चे में उस मेडिकेशन के बारे में सारी इंफॉर्मेशन लिखी हुई है, and its use written in plain language. Plain language का मतलब क्या है, कोई भी आप साइंटिफिक वर्ड उसमें इस्तेमाल नहीं करेंगे, ठीक है, जिससे कि पेशेंट को अपनी, है ना, हम उसको कह रहे हैं जैसे कि प्रिस्क्राइब करना कई बार चीजों को नहीं पता होता है, तो उसमें सीधे सीधे लिखेंगे टेक दिस मेडिकेशन, है ना, प्रिस्क्राइब करके वर्ड को कई बार नहीं समझते हैं जो नॉर्मल, अ, पर्सन है, ठीक है। तो प्लेन लैंग्वेज, प्लेन लैंग्वेज मतलब जो हमारी बोलचाल की भाषा होती है, ठीक है ना, intended for the end user, जो कि एंड यूजर मतलब जो आखिरी में यूज करेगा, the person who will take the drug और give the drug to the another person such as a minor.
तो साफ साफ हो गया, patient package insert को हम डिफाइन कर सकते हैं एक ऑफिशियली अप्रूव्ड टेक्निकल डॉक्यूमेंट, एक ऑफिशियली अप्रूव्ड टेक्निकल डॉक्यूमेंट होता है, ठीक है, टेक्निकल डॉक्यूमेंट ऑफ प्रिस्क्रिप्शन या over the counter medication containing information, जिसके अंदर सारी इंफॉर्मेशन है दवाई के बारे में, अबाउट दैट मेडिकेशन और उसके यूज के बारे में, जो कि एक प्लेन भाषा में लिखा रहता है, जो कि होता है एंड यूजर के लिए। एंड यूजर मतलब जो आखिरी में इस्तेमाल करेगा, the person who will take the drug. End user मतलब जो पर्सन दवाई को लेगा या कि, जिसके द्वारा दवाई किसी को दी जा रही हो। मान लो कोई छोटा बच्चा है, माइनर है, तो उसको दवाई दी जाएगी, तो कौन पढ़ेगा? जो मेजर होगा, मेजर मतलब जो माँ बाप होंगे वो पढ़ेंगे, तो उनके लिए ये इंफॉर्मेशन होती है, ठीक है ना। बात क्लियर हो रही है। तो पे, patient package inserts जो रहेगा वो उसका मेन पर्पस ये हो जाएगा। बात समझ में आ रही है, डेफिनेशन क्लियर हो जाएगा। अब अगर हम इसको आगे देखते हैं, इंपॉर्टेंस क्या है इसकी, तो ऑब्वियसली बात है इंपॉर्टेंस क्या है। PPI essential in cases when verbal means of communication are inadequate. अगर आप कहीं पर ऐसी जगह पर हैं जहां पर आप वर्बल कम्युनिकेशन नहीं हो पाई है, फार्मासिस्ट से दवाई की पूरी इंफॉर्मेशन आप नहीं ले पाए हैं, तो जो अंदर इन पैकेज, जो अंदर पर्चा होता है उसके अंदर सारी इंफॉर्मेशन लिखी होती है, आप पढ़ करके उसको समझ सकते हैं। Patient awareness and maintain medication adherence, ठीक है ना। अगर आ, दवाई के बारे में पूरी इंफॉर्मेशन नहीं होगी तो पेशेंट कई बार उस दवाई को लेकर के पूरी तरीके से अवेयर नहीं होता है। अवेयर मतलब जागरूक नहीं होता है, और जब जागरूक नहीं होगा तो हो सकता है कि वो उस दवाई का जो मेडिकेशन एडहेरेंस है, एडहेरेंस मतलब उस दवाई को प्रॉपर टाइम पर लेना, मिस ना करना, ठीक है ना, और पूरा कोर्स करना, ये सब चीजें पेशेंट नहीं कर पाता है। तो अगर पर्चा उसके अंदर पड़ा रहता है तो पेशेंट उसे पढ़ता है अच्छे से, और एक उसके अंदर कॉन्फिडेंस बिल्डअप होता है कि दवाई के अंदर से ही ये पर्चा निकला है, यानी कि इसके अंदर सारी बातें साइंटिफिकली और सही से लिखी होंगी, तो मेरे को वो चीज फॉलो करनी है। पर्चे का काम लगभग वैसा ही इंपैक्ट डालता है पर्चा, जैसे कि एक डॉक्टर बातें बताता है एक पेशेंट को, ठीक वैसे ही जब पर्चा पढ़ता है तो एक पेशेंट के अंदर कॉन्फिडेंस आता है कि अच्छा ये पर्चा मेरे लिए ही है। बात समझ में आ रही है? पेशेंट को हेल्थ एजुकेशन के बारे में उस पर्चे में काफी सारी चीजें मिल जाती हैं। To strength and supplement verbal counselling, जो वर्बल काउंसलिंग होती है उसको स्ट्रेंथ करना और सप्लीमेंट करना। कहने का मतलब क्या हो गया, मुंह से समझा दिया और घर पे जाके किसी ने उस पर्चे को खोला, उसने कहा अरे यार ये सारी बातें तो उसने मेरे को बताई नहीं, इसका मतलब सारी बातें सच है, पर्चे में भी लिखी हैं और उसने भी बताई है मेरे को, और पर्चे में कुछ बातें और भी एक्स्ट्रा लिखी हैं, इसका मतलब उसने क्या किया, जो वर्बल काउंसलिंग हुई तो हुई थी उसको स्ट्रेंथ मजबूती दी और सप्लीमेंट उसको एक तरह से सपोर्ट किया, कुछ और एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन दी। It is an effective means for conveying additional prescription drug information to the patient. तो ये एक अच्छा तरीका है, इफेक्टिव तरीका है कि हमें जो एडिशनल इंफॉर्मेशन, हमने दो चार बातें तो बता दी पेशेंट को, कैसे खाना, कब खाना, डोज कैसे लेनी है वगैरह वगैरह, उसके अलावा कुछ और भी इंफॉर्मेशन है वो इसके थ्रू हम पेशेंट तक पहुंचा देते हैं। To obtain information relating to the medicine, मेडिसिन के रिगार्डिंग सारी इंफॉर्मेशन एक पेशेंट को उस पर्चे में मिल जाती है कि मेडिसिन क्या है, कैसे काम करती है, वगैरह वगैरह सारी चीजें। It helps doctor and pharmacist, ये जो, आ, इंसर्ट्स होते हैं ये डॉक्टर्स और फार्मासिस्ट की हेल्प करते हैं to give basic information about the amount of medicine to be taken, ठीक है ना, कि एक बेसिक इंफॉर्मेशन देते हैं, डॉक्टर्स को भी हेल्प करते हैं, फार्मासिस्ट को भी हेल्प करते हैं कि कितना अमाउंट हमें देना है पेशेंट को, ठीक है, हाउ ऑफन, कब कब दे, देना है, with additionally a word of caution about the side effect. और साथ साथ में यहां पर क्या जाता है, उसके साइड इफेक्ट भी लिखे होते हैं। तो कहीं ना कहीं फार्मासिस्ट और डॉक्टर्स भी क्या होते हैं, अवेयर होते रहते हैं कि अच्छा इस दवाई का ये साइड इफेक्ट है, उनके दिमाग में बार बार बात ये जाती रहती है। It also presents drug information for patient such as dose, ठीक है ना, इसके अंदर कुछ और ही बातें लिखी हुई हैं, जैसे डोज, कितनी डोज लेनी है, पेशेंट अगर बाय द वे भूल गया है, मिस मतलब नहीं समझ में आ रहा है, वहां बात बताई थी फार्मासिस्ट ने, घर पे आया भूल गया तो पर्चे को खोलेगा, उसमें डोज लिखी होगी, दवाई को लेना कैसे है, रूट, ठीक है ना, जैसे मान लो इंजेक्शन है तो आईवी लगाना है कि आईएम लगाना है, टैबलेट तो खाई जाएगी, सिरप पिया ही जाएगा, ठीक है ना। और मेथड ऑफ एडमिनिस्ट्रेशन किस प्रकार से लिया जाना है, प्रिकॉशंस क्या रखनी है और कहां स्टोरेज रखना है, तो ये सारी बातें पेशेंट को उसके अंदर मिल जाती हैं। It also provide information on storage, कैसे स्टोर रखना है, उसकी एक्सपायरी डेट क्या है मेडिसिन की, वगैरह वगैरह सारी बातें होती हैं। Easy, easy to understand without difficulty, ये काफी आसान होता है इसको समझना। PPI provided with regional language, है ना, ये नो-, वहां की जो रीजनल लैंग्वेज होती है उसी भाषा में होता है। Help average people to read them easily, जिससे कि जो एवरेज पीपल है, थोड़ा बहुत ही पढ़ा लिखा इंसान है, तो वो उसको पढ़ लेगा और समझ लेगा, ठीक है। तो ये सारे इसके इंपॉर्टेंस है। तो मेन मेन अगर बात कहें हम लोग, तो जैसे अगर मेन मेन पॉइंट अगर आपको याद रखने के लिए आएगा, ठीक है ना, तो इसमें जैसे वर्बल मीन्स है, मेडिकेशन एडहेरेंस में हेल्प करता है, ठीक है, सप्लीमेंट होता है वर्बल काउंसलिंग के लिए, और ड्रग इंफॉर्मेशन प्रोवाइड होती है किसको, पेशेंट को, obtain information relating to the medicine. तो मेन मेन पॉइंट यहां से आप मेन मेन पॉइंट लिखे हुए हैं वो आप दे सकते हैं। क्लियर होगी बातें, चले आगे। Content of the patient package insert. अब जरा बात ध्यान रखना, यहाँ पे हमारे पास एक्चुअली, आ, patient package inserts, जैसे मैंने बताया था कि दो कैटेगरी में डिवाइड हो जाएंगे, आगे जाकर के डिवाइड क्या हो जाएंगे, दो कैटेगरी में पाए जाते हैं, ठीक है। तो पहला है, सिंपल सी बात कर रहे हैं, patient package insert. इसका कंटेंट क्या क्या रहेगा, उसमें एक रहता है, सबसे पहले डिस्क्रिप्शन रहता है, जिसमें proprietary name, non proprietary name, दवाई का, समझ में आ रहा है, प्रोप्राइटरी नॉन प्रोप्राइटरी, याद आया, प्रोप्राइटरी नॉन प्रोप्राइटरी, है ना, फार्माकोलॉजी में पढ़ा था हम लोगों ने। किसमें पढ़ा था? फार्माकोलॉजी में। प्रोप्राइटरी, नॉन प्रोप्राइटरी, याद आया? कमेंट करना। डोजेस फॉर्म, किस डो, आ, उसकी डोजेस फॉर्म क्या रहेगी, इंग्रेडिएंट्स क्या क्या उसके अंदर इंग्रेडिएंट्स पाए जाते हैं, ठीक है। Pharmacologic and therapeutic class of drug, उसकी क्या फार्माकोलॉजिक है और क्या थेरेपेटिक क्लास ऑफ ड्रग है। अब देखो, जब फार्माकोलॉजिक और थेरेपेटिक क्लास की बात आती है, ऑब्वियस ही बात है आम इंसान को ये बात समझ में नहीं आती है, फार्मासिस्ट को समझ में आएगी, डॉक्टर को समझ में आएगी, लेकिन pharmacologic therapeutic class of drug आम लोगों को समझ में नहीं आएगी। तो कई बार कुछ बातें होती हैं जो स्पेशली डॉक्टर्स और फार्मासिस्ट के लिए लिखी होती हैं, ठीक है ना। ओके, उसका केमिकल नेम, केमिकल नेम से हमें कोई मतलब नहीं है आम पेशेंट को, लेकिन डॉक्टर फार्मासिस्ट को मतलब है। And structural formula of drug, ठीक है, डिस्क्रिप्शन में ये सारी बातें रहेंगी। देन क्लिनिकल फार्माकोलॉजी, इससे भी पेशेंट को मतलब नहीं है। Mechanism of medication in the body, drug absorb कैसे होगा, मेटाबॉलिज्म कैसा होगा, कैसे बॉडी से निकलेगा, फाइंडिंग ऑफ क्लिनिकल ट्रायल्स, जो क्लिनिकल ट्रायल्स हो रखे हैं उसके, वो सब बातें लिखी होती हैं। इन सब चीजों से भी एक आम पेशेंट को मतलब नहीं होता है। बात समझ में आ रही है? तो ये सब एक्चुअली जो बातें लिखी होती हैं किसके लिए लिखी होती हैं? डॉक्टर्स और फार्मासिस्ट के लिए। इंडिकेशन और यूज, कब कब यूज, आ, यूज करना है, क्या किन किन इंडिकेशन हम लोग यूज कर सकते हैं। It include uses for which the drug has been approved. इसमें लिख, आ, क्या लिखा होगा कि ड्रग्स को किन किन चीजों में हम दे सकते हैं, किन किन बीमारियों में। एग्जाम्पल अस्थमा में दे सकते हैं कि डायबिटीज में दे सकते हैं, किसमें दे सकते हैं। Contraindication, list of contraindication in which the medication should not be used. Contraindication क्या होता है अब तो अच्छे से क्लियर होगा, किन कंडीशन में हमें ये दवाई नहीं देनी है। Warnings, information on possible serious side effect, क्या साइड इफेक्ट हो सकते हैं, ठीक है। Precaution, information and guideline for safe use of medication, कि हमको इफेक्टिव और सेफ यूज कैसे करना है, ठीक है ना। Example, take this medication on empty stomach, है ना, ये प्रिकॉशन हो गया। अब मान लो कोई गैस वाला कैप्सूल है, उसे खाना खाने के बाद लोगे तो उतना असर नहीं करेगा ना, तो फायदा क्या हुआ उसका। Adverse reaction, list of all side effect, adverse reaction सारी लिखी रहती हैं। नॉन क्लिनिकल टॉक्सिकोलॉजी, ठीक है ना, it provide information about carcinogenesis, carcinogenesis, cancer causing, mutagenesis, impairment of fertility, animal toxicology and pharmacology. यानी कि अगर मेडिकल, नॉन क्लिनिकल मतलब क्लिनिकल नहीं देखा गया, लेकिन लंबे बाद में ऐसा होता है ना करके कि दवाई के कुछ साइड इफेक्ट लंबे उस पर निकल के आते हैं और फिर आगे जाकर के पंद्रह साल बीस साल बाद कुछ दवाइयां बैन की जाती हैं। तो it provide information about the carcinogenesis, उसकी कार्सिनोजेनेसिस, म्यूटाजेनेसिस, क्या वो कोई जेनेटिकली चेंजेस ला सकता है, impairment of fertility, animal toxicology और फार्माकोलॉजी, वो सब बातें यहाँ पे लिखी रहेंगी। ड्रग अब्यूज एंड डिपेंडेंस, क्या ड्रग के ऊपर तो कोई डिपेंडेंसी नहीं है, तो information regarding prolonged use of drug can cause physical dependence, कि ऐसा तो नहीं है कि लंबे समय पे यूज करने के बाद आपको ड्रग के ऊपर लत लग जाए नशे की तरह।
स्टोरेज और हैंडलिंग कैसे करेंगे उसके बारे में लिखा रहता है। Name and address of manufacture लिखा रहेगा। Date of revision of package inserts, किस समय जो पैकेज इंसर्ट्स था वो कब, किस, कब कब रिवाइज किया गया है, पहले कैसा था और अब कैसा है, मतलब एक डेट होता है, रिवीजन हो जाता है उसका, थोड़े से तौर तरीके बदल जाते हैं, ठीक है। References, list of various prints and digital resources, regulatory agencies, websites, journal, compendia etcetera use to collect information. ये सारी इंफॉर्मेशन लेने के लिए किन किन चीजों का इस्तेमाल हुआ है वो सारा यहाँ पे लिखा रहता है। तो ये सारी बातें लिखी रहती हैं किसके अंदर, patient package inserts के अंदर। ये इसका कंटेंट हो जाएगा, ठीक है ना। आप क्या कहीं खोलना तो वहां पे आपको दिखाई पड़ेगा। फिर आता है इसके क्या क्या बेनिफिट है। एक्चुअली बेनिफिट इसका वही हो जाएगा जो हमने ऊपर देखा था इसके यूज वाली बात में। It help health care providers, देखो ध्यान रखो किसके बारे में बात कर रहा है, पीपीआई। जो पीपीआई है वो हेल्थ केयर प्रोवाइडर को हेल्प कर रहा है to prescribe a drug properly, जिससे कि वो ड्रग को प्रॉपरली प्रिस्क्राइब कर सके, सही तरीके से उसका इस्तेमाल करा सके, इंक्लूडिंग काउंसलिंग, काउंसलिंग भी सही तरीके से कर सके for approved use of drug, ठीक है ना। यानी कि प्रिस्क्रिप्शन और काउंसलिंग में हेल्प करता है पीपीआई। कॉन्ट्राइंडिकेशन में हेल्प करेगा, एडवर्स रिएक्शन क्या क्या है उसमें उनकी हेल्प करता है, अवेलेबल डोजेस फॉर्म किस किस डोजेस फॉर्म में अवेलेबल है, और एडमिनिस्ट्रेशन ऑफ ड्रग, ड्रग को किस तरह प्रकार दिया जाना है। PPI help patient to administer medications appropriately, है ना, पेशेंट की हेल्प करता है कि वो मेडिकेशन को अप्रोप्रिएटली लें। It provide vital medication data for use of OTC medication. It provide vital, vital मतलब होता है बहुत ही ज्यादा जरूरी चीजें, है ना। प्रोवाइड वाइटल मेडिकेशन डाटा, जो दवाई के बारे में बहुत जरूरी डाटा होता है, जरूरी बातें होती हैं, वो इसके थ्रू प्रोवाइड हो जाती हैं, खासकर ओटीसी मेडिकेशन में, क्योंकि ओटीसी मेडिकेशन में पेशेंट खुद से ही खरीद के उसका इस्तेमाल कर रहा है। PPI improve patients learning about the drug, कहीं ना कहीं ड्रग को रिगार्डिंग में जो इंफॉर्मेशन है वो आ, उसकी जो नॉलेज है उस नॉलेज को कहीं ना कहीं पेशेंट्स को गेन करने में हेल्प मिलती है पीपीआई से। PPI are design to assist और help patient by utilising illustration, ठीक है। पीपीआई डिजाइन टू असिस्ट, पीपीआई इसीलिए बनाए गए हैं कि वो असिस्ट कर सके, हेल्प करे पेशेंट की बाय यूटिलाइजिंग इलस्ट्रेशन, जो इलस्ट्रेशन उसमें दे रखे हैं उसकी हेल्प से क्या हो सके, पेशेंट अच्छे से दवाइयों का यूज कर सके। Simplicity of PPI make it easy to comprehend the data, जो सिंप्लिसिटी है लोकल लैंग्वेज या रीजनल लैंग्वेज में लिखा गया है उससे कॉम्प्रीहेंड समझना आसान हो जाता है पेशेंट के लिए। Educated person can easily understand information provided in PPI, जो एजुकेटेड बंदा है जैसे मैंने बताया कि वो इजीली उसको क्या है सारा डाटा को समझ सकता है और दवाई का सही यूज कर सकता है। तो अल्टीमेटली देखा जाए तो इस पीपीआई का एक ही मकसद है, साइड इफेक्ट ना हो, दवाई का अच्छे से यूज हो। बात समझ में आ रही है? ठीक है।
नेक्स्ट आता है हमारे पास सिनेरियो ऑफ पीपीआई इंडिया, ठीक है। तो पीपीआई के बारे में बातें होगी, क्या कंटेंट होता है, क्या बेनिफिट्स हैं, ठीक है। और अगर हम इंडिया की बात करें तो इंडिया में पीपीआई है ना कहाँ से लागू होता है, क्या बातें होनी चाहिए उसके अंदर, वो सारी बातें हम इसके सिनेरियो में पीपीआई के अंदर, सॉरी इंडिया के अंदर पीपीआई का क्या सिनेरियो, किस प्रकार से हम पीपीआई को देखते हैं अपनी इंडिया के अंदर। तो कह रहा था concept of package inserts in India is governed by drug and cosmetic act 1940 and rule 1945 section 6 of schedule D2। ये आपका वन मार्क्स क्वेश्चन है बेटा कि बताओ पीपीआई किसके तहत लागू होता है इंडिया में। तो किसके तहत लागू होता है? ड्रग एंड कॉस्मेटिक एक्ट के तहत, रूल 1945 सेक्शन 6 ऑफ शेड्यूल D2, ठीक है। Section 6 of schedule D2 of the rule list the headings according to which, जो शेड्यूल सेक्शन 6 है शेड्यूल डी टू इसका है, उसमें वो सारे हेडिंग्स दे रखी हैं जो जो आपको प्रोवाइड करवानी है पैकेज इंसर्ट्स के अंदर, ठीक है। सेक्शन 6.2 डायरेक्ट निर्देश करता है to provide package inserts in English and must include information on. जो सेक्शन 6.2 है वो बोलता है कि जो लैंग्वेज है वो इंग्लिश होनी चाहिए और मस्ट इंक्लूड इंफॉर्मेशन, और उसके अंदर इंफॉर्मेशन होनी चाहिए कौन कौन सी, थेरेपेटिक इंडिकेशन, पोसोलॉजी यानी कि डोजेस, ठीक है, मेथड ऑफ एडमिनिस्ट्रेशन, कॉन्ट्राइंडिकेशन होना चाहिए, स्पेशल वार्निंग एंड प्रिकॉशन, ये प्रिकॉशन है, स्पेलिंग गलत हो गई है, ड्रग इंटरेक्शन के बारे में होना चाहिए, कॉन्ट्राइंडिकेशन के इन प्रेगनेंसी एंड लैक्टेशन में अगर कोई कॉन्ट्राइंडिकेशन है उसके बारे में लिखा होना चाहिए, effect on ability to drive and use machines, ठीक है ना। ऐसा तो नहीं कि ड्राइविंग करते वक्त या कोई मशीन आप यूज कर रहे हैं उस सम, उसमें तो कोई आ, आपकी क्षमता को असर नहीं पड़ेगा। मतलब हो सकता है आपने कोई मेडिसिन ली और आपको हल्की हल्की नींद सी आ रही है या ड्राउजीनेस आ रहा है और आप ड्राइविंग कर रहे हैं या कोई मशीन यूज कर रहे हैं, तो हो सकता है ड्राइविंग में एक्सीडेंट हो जाए, मशीन में आपका हाथ हाथ चला जाए। वो सारी यहाँ पर आपको मेंशन करना है कि आपकी ड्राइविंग क्षमता या मशीन को यूज करने की क्षमता पर तो कोई इफेक्ट नहीं डालेगा, कोई अनडिजायरेबल इफेक्ट तो नहीं है। एंटीडोट, अगर ओवरडोजिंग हो जाती है गलती से तो उसका एंटीडोट क्या है वो भी मेंशन करना है। तो ये सब हमारा लिखा रहता है सेक्शन 6.2 में निर्देश दिए गए हैं कि आपको पैकेज इंसर्ट्स में ये सब चीजें मेंशन करनी है। सेक्शन 6.3, ठीक है, 6.2 में तो ये आ गया। सेक्शन 6.3 क्या कहता है, उसमें बोल रहा है कि प्रोवाइड फार्मास्यूटिकल इंफॉर्मेशन, क्या क्या है, लिस्ट ऑफ एक्सिपिएंट, क्या क्या चीजें उसके अंदर पड़ी हैं, शेल्फ लाइफ है ना, यानी कि उसका एक्सपायरी वगैरह, shelf life as a package after dilution और रिकॉन्स्टिट्यूशन, मतलब एक तो नॉर्मल कितनी होनी चाहिए, या आपने उसको डाइल्यूट किया है या रिकॉन्स्टिट्यूट किया है, पाउडर को पानी में मिलाया है, उस, उसके बाद उसकी कितनी लाइफ रह जाएगी, और after first opening of the container, जैसे कि हमारे आई ड्रॉप में होता है कि एक बार जब उसको हम खोल देते हैं तो उसके बाद आप कितने दिनों तक उसका यूज कर सकते हो।
इनकॉम्पेटिबिलिटीज क्या क्या है, स्टोरेज प्रिकॉशन क्या क्या होने चाहिए, इंस्ट्रक्शन फॉर यूज और हैंडलिंग होना चाहिए, nature and specification of container, container किस प्रकार का है उसके बारे में भी सारी इंफॉर्मेशन होनी चाहिए, ठीक है ना। ये आपका सेक्शन 6.3 में हेडिंग्स है कि वो बोलता है कि आपको ये सारी बातें लिखनी है। Okay, there have been considerable improvement improvements in package insert since 1996। 1996 के बाद इसमें काफी ज्यादा इंप्रूवमेंट देखने को मिला है, पहले इतना ज्यादा नहीं था इसमें फोकस, लेकिन 1996 के बाद पैकेज इंसर्ट्स के अंदर काफी ज्यादा इंप्रूवमेंट हो चुका है। The practice of self prescription is prevalent in India. Obviously बात हम सबको पता है, सेल्फ प्रिस्क्रिप्शन, हम खुद से ही मेडिसिन ले लेते हैं या दूसरे से पूछ के ले लिया, ये इंडिया में बहुत होता है। And the concurrent increase in number of OTC drug, और इसी के साथ साथ इंडिया में ओटीसी ड्रग की भरमार है, ठीक है। OTC drug available specifies the need of a patient oriented package insert, और इसी वजह से पेशेंट ओरिएंटेड पैकेज यानी कि पेशेंट्स के पर्पस से एक इंसर्ट, एक कागज उसके अंदर होना चाहिए जिसमें सारी बातें लिखी हों, ठीक है। Package inserts must be in an understandable language, एक ऐसी लैंग्वेज होना सके हो, होनी चाहिए कि उसे एक आम जो पेशेंट है उसे समझ सके। Considering the lower level of literacy, अब हमें यह भी कंसिडर करना है कि लिटरेसी लेवल यानी कि जो साक्षरता दर है, पढ़ाई का दर है हमारी कंट्री में काफी लो है, ठीक है। डाइवर्सिटी इन लैंग्वेज, और लैंग्वेज भी हर स्टेट की अलग है, हर जगह अलग है, है ना, इंडियन पॉपुलेशन में। It is important to improve the range of package insert, और इसीलिए हमें जरूरी है कि हम पैकेज इंसर्ट्स की रेंज को बढ़ाएँ। कई बार आप लोगों ने देखा होगा इंसर्ट जो होते हैं उसके अंदर सारी बात, तीन चार तरह की भाषा, हिंदी, इंग्लिश, है ना, और कुछ अलग-अलग भाषाओं में भी लिखा रहता है। Package inserts in India have improved over the year, optimizing them carefully for completeness of information. ठीक है ना, कह रहा है कि पैकेज इंसर्ट्स को इंडिया में काफी इंप्रूव किया गया है पिछले कई सालों में और ऑप्टिमाइज करने की कोशिश की गई है, उसे एक अच्छा बनाने की कोशिश की है फॉर कंप्लीटनेस ऑफ इंफॉर्मेशन, जिससे कि एक कंप्लीट इंफॉर्मेशन उसके अंदर रहे, ठीक है। Content before the respective drug is being marketed, इस, ठीक है ना, एक कंप्लीट इंफॉर्मेशन डाली जा सके इससे पहले कि वो मार्केट में आए। Is essential to minimise the risk of patient, जिससे कि पेशेंट्स का रिस्क कम से कम हो जाए। तो ये बातें एक समझ में आ रही होंगी आपको, लग रहा है सर ये बातें तो मन से बना के लिख सकते हैं कि ये तो भाई अल्टीमेटली पेशेंट के ही तो बेनिफिट के लिए चीजें हैं। तो यस, यहाँ पर हम लोग बातों को मन से बना करके लिख सकते हैं, ठीक है ना। एक बार समझ में आ गया, फिर लग रहा होगा अरे ये तो हाँ बस ये कुछ बातें हैं, थोड़ी सी ध्यान रख लेना क्या क्या पॉइंट रहेंगे अंदर, बाद बाकी ये सारे पॉइंट मन से बना के हम लोग लिख सकते हैं।
The format and content of package inserts followed in India need to be revised for its effective utilization. ठीक है ना, तो कह रहा है कि जो कंटेंट और फॉर्मेट है इंडिया के अंदर वो रिवाइज होने की जरूरत है, ठीक है, needs to be revised for its effective utilization, जिससे कि उसका और अच्छे से इस्तेमाल हो सके। At the same time there is need to create awareness among the people towards the use of package inserts for their health benefit. और ये तो करना ही करना है हमें, उसे रिवाइज करना है, साथ साथ में लोगों में भी एक अवेयरनेस जगानी है कि भैया जो पैकेज इंसर्ट निकलता है ना, हमने भी किया है, अब नहीं करते, अब थोड़ा पढ़ लेते हैं। पहले क्या पैकेज इंसर्ट आया उसे निकाल के फेंक दिया कि डॉक्टर ने तो बता ही दिया है, वो अंदर जो भी निकलता था उसे फेंक देते हैं हम लोग, है ना, पढ़ते ही नहीं, गलत बात है, उसे पढ़ना चाहिए एक बारी, ठीक है। तो हमको ये अवेयरनेस फैलानी है कि आप लोग इसे पढ़िए थोड़ा सा टाइम निकाल करके, क्योंकि आप ही की बेनिफिट के लिए मेडिसिन है, उसको आप और अच्छे से कैसे यूज कर पाएँगे वो उसमें बातें लिखी हुई हैं। क्लियर है? तो बेटा इसमें जो सिनेरियो इंडिया का है वो ज्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। Scenario of PPI use in other country है ना, है अपने सिलेबस में जरूर ये भी पढ़ना है इसे, लेकिन इंडिया का सिनेरियो अच्छे से याद कर लेना है, वो ज्यादा इंपॉर्टेंट है। आगे आते हैं, कह रहा है in USA the concept of patient package inserts is in practice since 1968। 1968 से ये, आ, चला आ रहा है इंसर्ट करना पैकेज के अंदर, ठीक है। In USA this document is also called prescribing information. USA के अंदर इस डॉक्यूमेंट को हम लोग प्रिस्क्राइबिंग इंफॉर्मेशन भी कहते हैं और पैकेज इंसर्ट्स भी बोल देते हैं। लेमैन डॉक्यूमेंट, लेमैन मतलब आम भाषा में जो डॉक्यूमेंट होता है, ठीक है, इसको हम लोग क्या बोल देते हैं, पेशेंट पैकेज इंसर्ट। एक आम भाषा है ना, बोलचाल की भाषा में, अच्छा ये, ये तो पेशेंट पैकेज इंसर्ट है, ठीक है, layman document. The PPI in USA is much more patient oriented. जो यूएसए में पीपीआई होता है वो पेशेंट ओरिएंटेड ज्यादा होता है बजाय इसके कि डॉक्टर ओरिएंटेड हो, ठीक है ना। And thus also known as, और इसीलिए इसे हम पेशेंट ओरिएंटेड पैकेज इंसर्ट भी कहते हैं। क्लियर है? Since 1999 every medicine distributed within the European Union has been required to include PPI. 1999 से, ठीक है ना, हर एक मेडिसिन जो भी डिस्ट्रीब्यूट की जा रही है यूरोपियन यूनियन में, उसके अंदर पीपीआई का होना कंपलसरी है, मैंडेटरी हो गया है, जरूरी हो गया है। To, to ensure package insert uniformity, ensure होगा ये, ई आएगा, टू इंश्योर सुनिश्चित करना, ये सुनिश्चित करना कि पैकेज इंसर्ट्स यूनिफॉर्म रहे, एक समान रहे in each EU member state. जितने भी यूरोपियन यूनियन के जो स्टेट्स हैं, मेंबर्स हैं, उन, उनमें जब दवा कभी भी जाए तो हर दवा में एक जैसा ही पैकेज इंसर्ट्स रहे। Content and layout are determined mainly by the European guideline and recommendation. इसीलिए जो पैकेज इंसर्ट्स होगा उसके लिए यूरोपियन गाइडलाइन और रिकमेंडेशंस बनाए गए हैं कि जो भी पैकेज इंसर्ट्स होगा वो इसको फॉलो करेगा। जैसे अपने इंडिया में कॉस्मेटिक एक्ट था, ड्रग एंड कॉस्मेटिक एक्ट, तो यहाँ पर क्या है, यूरोपियन गाइडलाइन एंड रिकमेंडेशन बना दी गई।
The Australian model of package inserts is developed in the 1990। Australia के अंदर जो पैकेज इंसर्ट्स का कॉन्सेप्ट था वो 1990 में आया। This model insist for package inserts readability test, ठीक है ना। ये मॉडल जो है ये इंसिस्ट करता है, जोर देता है कि क्या वो रीडेबल है, एक तरह से समझने के जो समझ आम पब्लिक उसे समझ सकती है कि नहीं समझ सकती है। The South Africa administration has made their approved package inserts available to the public in an electronic format. देखो वहां पर इलेक्ट्रॉनिक फॉर्मेट में है, आपको कोई चीज जानना है तो आपने अच्छा याली मेडिसिन है, खट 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 डाला और इलेक्ट्रॉनिक फॉर्मेट में वो निकल के बाहर आ जाता है, ठीक है ना, यानी कि मोबाइल में आप उसको देख सकते हैं। In the Czech Republic and France the transition is still under discussion. ये जो पैकेज इंसर्ट्स वाली बातें हैं ये अभी भी अंडर डिस्कशन में है। Austria, Germany, Ireland, Italy and the UK have implemented the new rules. उन्होंने इन कंट्री ने नए रूल बना दिए हैं। तो ठीक है, यहाँ पर हमको पीपीआई का जो सिनेरियो है अदर कंट्रीज में वो बता दिया हमने। फिर बता रहा हूँ ज्यादा इंपॉर्टेंट हमारी इंडिया का है, उसको आप अच्छे से पढ़ के जाएंगे। क्लियर है? फिर बेटा आता है पेशेंट पैकेज इंसर्ट्स के बाद पेशेंट इंफॉर्मेशन लीफलेट, ठीक है। तो यहाँ पे बच्चे थोड़ा सा कंफ्यूज हो जाते हैं कि क्या डिफरेंस आ गया यहाँ पर ये। तो एक चीज ध्यान रखेंगे, जो पेशेंट पैकेज इंसर्ट्स होते हैं वो मैंने जैसे बताया कि वो खास करके उसके अंदर देखा बहुत सारी बातें हैं, टॉक्सिकोलॉजी, फार्माकोलॉजी, तो ये जो उसके अंदर की बातें होती हैं वो स्पेशली डॉक्टर्स के लिए होती हैं, लेकिन जो पेशेंट्स के लिए बनाई जाती है स्पेशली फॉर पेशेंट, ठीक है, डॉक्टर तो इस्तेमाल कर ही सकते हैं, लेकिन डॉक-, बिना डॉक्टर के ही पेशेंट इस्तेमाल कर ले तो that is patient information leaflet. और इसके अंदर काफी सारी चीजें, अ, पे-, अ, पेशेंट पैकेज इंसर्ट के अंदर जो हमें कंटेंट पढ़ा था उससे अलग होती हैं। आओ देखते हैं। तो कह रहा है patient information leaflets are defined as written और printed document in simple language that provide the essential information. कह रहा है PIL, patient information leaflet are defined as, हम डिफाइन कर सकते हैं एक रिटन और प्रिंटेड डॉक्यूमेंट होता है जो कि सिंपल लैंग्वेज में होता है, जो प्रोवाइड करता है एसेंशियल इंफॉर्मेशन, जरूरी बातें, which patient need to be enable them to use medicine safely and gain the most benefit, है ना। एक ऐसा डॉक्यूमेंट होता है, एक ऐसा प्रिंट फॉर्मेट होता है जिसके अंदर सिंपल भाषा में दवाई के लेके कुछ जरूरी बातें लिखी होती हैं जो, जो पेशेंट को सक्षम बनाती है, इनेबल करती है पेशेंट को कि वो मेडिसिन का सेफली और सबसे अच्छा तरीके से इस्तेमाल कर सके, ठीक है ना। PIL is the European version of the package inserts. अगर हम पीआईएल की बात करें तो ये यूरोपियन वर्जन है, ठीक है ना, जो कि स्पेशली किसके लिए रहता है, वो पेशेंट ओरिएंटेड है। The content of okay PIL is written by the manufacturing pharmaceutical company. Obviously बात है, जो फार्मास्यूटिकल कंपनी है वही उसके अंदर उसको लिख करके डॉक्यूमेंट को इंसर्ट करती है। The content of PIL must be clear. जो कंटेंट होता है पीआईएल का वो क्लियर होना चाहिए, अंडरस्टैंडेबल होना चाहिए और वेल रीडेबल होना चाहिए। क्लियर, समझने योग्य होना चाहिए और इजीली पढ़ सके ऐसा होना चाहिए।
All licensed medicine need to carry such leaflet. जितने भी लाइसेंस्ड मेडिसिन है उनके अंदर पीआईएल का होना मस्ट है, जरूरी है। But, but to minimise the cost, कुछ कंपनी क्या करती है कि अरे यार इतना खर्रा बनवाएंगे पैसा पड़ेगा, कॉस्ट बढ़ जाती है, उसको मिनिमाइज करने के लिए वो अपना प्रॉफिट करने के चक्कर में manufacturer avoid inserting the pill, है ना। कुछ बच्चों के दिमाग में आ रहा होगा सर कहाँ मिलता है, हर किसी में तो होता नहीं है, कंपलसरी है बेटा। तो वो लोग क्या करते हैं, उसको केवल अपना प्रॉफिट के चक्कर में थोड़ा सा वो इंसर्ट, मतलब जो पीआईएल होता है वो डालते नहीं है, ठीक है ना। अच्छा, कई बार तुम लोगों ने देखा होगा जो जिस पैकेट के अंदर कवर होकर आते हैं ना मेडिसिन, उसी में ही कई बार लिख देते हैं ये लोग, है ना, अलग से पैकेट इंसर्ट नहीं डालते हैं। अब यहां पे देखो क्या क्या है, कुछ बातें, क्या क्या चीजें इसके अंदर होनी चाहिए। आइडेंटिफिकेशन ऑफ द मेडिसिन, तो इसका कंटेंट में क्या क्या चीजें होंगी कि कौन सी मेडिसिन है, नेम, एक्टिव सब्सटेंस, उसके अंदर मेन सब्सटेंस क्या है उसका नाम भी रहता है, फार्मास्यूटिकल फॉर्म, उसका रूप क्या है, स्ट्रेंथ क्या है, ये सब बातें लिखी रहती हैं। थेराप्यूटिक इंडिकेशन, ठीक है, the indication for which the medicine is authorised, ठीक है। थेराप्यूटिक इंडिकेशन मतलब किस पर्पस से ये मेडिसिन है वो पक्का लिखी रहती है, है ना, ऐसा जैसे कि आपको पता रहे, अच्छा मेरे को ये बीमारी है, अच्छा ये, यही बीमारी यहाँ पे भी लिखी हुई है, इसका मतलब ये मेडिसिन सही है। This section should include any benefit information considered appropriate, ठीक है ना, यहाँ पे वो, अ, मेडिसिन से क्या क्या फायदे होने वाले हैं वो सारी बातें यहाँ पे हम लोग लिख सकते हैं। Information necessary before taking the medicine, medicine लेने से पहले क्या क्या इंफॉर्मेशन जरूरी है। Situation where the medicine should not be used, ठीक है ना, तो क्या क्या रहेगा इसके अंदर, किन सिचुएशन पे मेडिसिन को नहीं लेना है, एनी प्रिकॉशन, कोई प्रिकॉशन है, कोई वार्निंग है, interaction with the other medicine, दूसरी कोई मेडिसिन ले रहे हो उसके साथ तो इंटरेक्शन नहीं है, ये सब बातें लिखी रहेंगी। किसी प्रकार के खाने के साथ तो इसका इंटरेक्शन नहीं है, ये बातें लिखी रहेंगी। Information for special group of patient, जैसे कि प्रेग्नेंट वुमेन है या नर्सिंग मदर, नर्सिंग मदर मतलब जो लैक्टेटिंग है, बच्चे को दूध पिला रही है, इनके लिए तो कोई मेडिकेशन हार्मफुल नहीं है, वो बातें भी लिखी रहती हैं। And any effect the medicine may have on the patient's ability to drive, या किसी प्रकार का पेशेंट की जो ड्राइविंग एबिलिटी है, कार ड्राइव कर रहा है, बाइक ड्राइव कर रहा है, उसके ऊपर तो किसी प्रकार का असर नहीं है, वो सारी बातें यहाँ लिखी रहती हैं। Information necessary before taking the medicine, तो मेडिसिन लेने से पहले आपको ये वाला पार्ट पढ़ना है, जिससे कि ये सब पेशेंट, अ, ये सब जो कैटेगरी है कवर हो जाती हैं और पेशेंट को पता चल जाता है कि अगर कोई साइड इफेक्ट है या, अ, ड्राइव करने में प्रॉब्लम आ, अ, दे सकता है, तो पढ़ लेगा तो समझ जाएगा कि ये मेडिसिन खा के मुझे ड्राइव नहीं करना है, तो या तो वो ड्राइविंग से बचेगा या मेडिसिन को फिर रात में खाएगा सोने से पहले। डोजेज, डोज, जो डोजेज वाला सेक्शन रहेगा उसमें क्या लिखा रहेगा, हाउ टू टेक, कैसे लेनी है मेडिसिन को, ठीक है ना, रूट क्या होना चाहिए, मेथड ऑफ एडमिनिस्ट्रेशन क्या होना चाहिए, how often it should be given, कितनी बार दिन में देना है, हाउ लॉन्ग, कितने दिनों तक देना है, ठीक है, what to do if dose is miss, अगर डोज मिस हो जाती है तब हमें क्या करना है, if relevant what to do in the event of an overdose.
या ओवरडोज हो जाए तब क्या करेंगे। The risk of withdrawal effect, दवा जब हम बंद करेंगे तो उसका तो कोई इफेक्ट नहीं आएगा। ये सारी बातें इस सेक्शन में लिखी रहती हैं। अब देखो जो ऊपर वाला पार्ट था patient package inserts, और जो ये वाला पार्ट है, कुछ चीजें कॉमन है, है ना, लेकिन बहुत सारी चीजें नहीं मौजूद हैं यहाँ पर जो ऊपर मौजूद थी। Description of side effect, side effect के बारे में सारी बातें लिखी रहेंगी। All the effect which may occur under the normal use of the medicine, एक नॉर्मल यूज करने पे मेडिसिन के जो भी साइड इफेक्ट्स आ सकते हैं वो सारे यहाँ मेंशन रहेंगे। And what action the patient should take if any of this occur, ठीक है, और अगर कोई साइड इफेक्ट आप पेशेंट के अंदर आपको दिखाई पड़ता है तो वो क्या एक्शन लेगा, है ना। This should be listed by seriousness and then by frequency. इसको हमें इस तरह से लिस्ट करना है, सबसे ऊपर जो सबसे ज्यादा सीरियस होगा और उसके बाद इस तरह से करना है कि जो अक्सर हो जाता है, अक्सर ये साइड इफेक्ट देखने को मिलता है। तो सीरियसनेस और जो बार बार अक्सर, मतलब 10 लोगों में 5 लोगों में हमें देखने को मिल ही जाता है, तो इस पर जिसकी फ्रिक्वेंसी ज्यादा है वो इसी प्रकार से हमको लिस्ट करना है नंबर वाइज, क्योंकि स्टार्टिंग के तो कई बार क्या होता है पेशेंट 2-4 तो पढ़ता है, सारे सारे लिस्ट नहीं पढ़ता है, तो ऊपर वाले सीरियस वाले लिखने पड़ेंगे हमें। एडिशनल इन्फॉर्मेशन दे सकते हैं, this cover information on excipient detail, है ना, यहाँ पे हम दे सकते हैं, जरूरी नहीं है बट एडिशनल में कि क्या क्या चीजें और पड़ी हुई हैं, प्रोडक्ट का डिस्क्रिप्शन दे सकते हैं, रजिस्टर्ड पैक साइज, पैक के साइज के बारे में बता सकते हैं, storage condition, name and address of the manufacture, ये हमारा आ जाता है एडिशनल इन्फॉर्मेशन में। तो देख रहे हैं हम लोग काफी सारी बातें जो ऊपर थी वो यहाँ पर मौजूद नहीं है। अब देखो यहाँ पर एक पर्चा जो मिला मेरे को, मैं यहाँ पे लाने की कोशिश की उसको, ठीक है ना। तो क्या क्या दे रहा है, This medicine will help the pain and itchiness in your mouth. This information will help you to use the medicine properly and you will feel better more quickly. तो एक जनरल बातें लिखी हुई हैं, ठीक है ना, पेन में, इचीनेस में। This medicine is often used for oral thrush which shows up as a wild white patches, जो मुंह के अंदर छाले से पड़ जाते हैं, सफेद सफेद दिखाई पड़ते हैं, उसमें मेडिसिन काम में आती है, ठीक है। रेड ब्लॉचेस है ना in your mouth, your tongue, your gum, जो मसूड़े वगैरह फूल जाते हैं वहां पे काम में आएगी। तो एक जनरल भाषा लिखी हुई है, this causing the pain and itching in your mouth, ठीक है ना, आपके मुंह में ये इचिंग और पेन हल्का सा कॉज कर सकता है। बिफोर यूजिंग दिस मेडिसिन, ये मेडिसिन को यूज करने से पहले tell your doctor, nurse and pharmacist if you have any allergies. अगर आपको कोई एलर्जी है तो आप बता दें अपने डॉक्टर को। Are using any other medicine, कोई दूसरी और मेडिसिन भी यूज कर रहे हैं तो, तो ही बता दे डॉक्टर को। Have anything else wrong with you, या कोई और चीज आपके साथ है तो वही बता दे डॉक्टर को। तो देखा ये है पीआईएल, बहुत बेसिक बातें सिर्फ और सिर्फ जो पेशेंट के पर्पज से हैं, ठीक है। फिर हाउ टू यूज, ये तो पक्का होना चाहिए। कहेगा fill the dropper up to 1 M L mark, 1 M L mark तक से फिल करना है, थोड़ा सा टिल्ट करना है। Squeeze all the medicine into your mouth, सारी की सारी मेडिसिन मुंह के अंदर डाल लो। Move it around the mouth for a while and then swallow, मुंह में ऐसे ऐसे यू स्वेलो करो और फिर निकल जाओ। तो ये बेसिक इंफॉर्मेशन लिखी हुई है ना।
फिर क्या लिखा हुआ है, ये टाइमिंग दे रखी है, ठीक है। Take the medicine 4 times a day और एज योर डॉक्टर और नर्स फार्मासिस्ट टोल्ड यू टू। दिन में 4 बार यूज करो या जैसे आपके डॉक्टर ने बताया है। You must use your medicine until the bottle is empty, कह रहा है आपको तब तक इस्तेमाल करनी है जब तक बॉटल खाली नहीं हो जाए। Even if you start feeling better, यहाँ तक अगर आप सही सही भी फील करने लगे तो भी आपको बॉटल खाली करनी है, ठीक है, यूज करनी है। तो आप देख रहे हैं यहाँ पर कोई भी चीज ऐसी नहीं है, ना उसका इंग्रेडिएंट है, ना उसका मोड ऑफ एक्शन है, ना उसकी फार्माकोलॉजी है, है ना, ना उसके क्लिनिकल ट्रायल्स के बारे में बातें हैं। वो सारा पर्चे, वो सब बातें एक्चुअली किसके लिए होती हैं, डॉक्टर्स, प्रिस्क्राइबर्स और हेल्थ केयर प्रोफेशनल्स के लिए, यानी कि फार्मासिस्ट वगैरह के लिए। और पीआईएल जो एक्चुअल में ये है पीआईएल, patient information leaflet, इसमें सारी बातें किसके लिए हैं, पेशेंट के लिए हैं। अब आप कहोगे सर क्या ये पर्चा एग्जाम में बनाना है, तो नहीं, ये मैं आपके समझाने के लिए लेके आया हूं। और किसी बच्चे को लगता है कि भाई हम बना सकते हैं, कुछ बच्चों की ड्राइंग बहुत अच्छी होती है तो वो, उनको लगता है हम तो बना देंगे यार, तो बना दो, ठीक है, बट कंपलसरी नहीं है, है ना। कुछ बच्चे कहते हैं हम बनाएंगे तो एक एक्स्ट्रा एडिशनल करना चाहते हैं, तो एडिशनल या एक्स्ट्रा करने में कोई बुराई नहीं है, बट कंपलसरी नहीं है। तो पर्चा ऐसा बनाने की कोई जरूरत नहीं। पर्चे की बातें तो आपने लिखी थी ना, ये सारी बातें तो हमने पर्चे की तो करी है, ये सब बातें, ठीक है। अब कह रहा है while using the medicine do not miss any dose, कोई डोज मिस ना करें। If you miss a dose take it as soon as remember, अगर कोई डोज मिस हो जाती है जल्दी जल्दी आप ले लें इसे, है ना, डोज मिसिंग के बारे में बातें हैं। If you only remember just before your next dose leave it, it out and continue as normal. कह रहा है अगर अगली डोज लेने से जस्ट पहले ही याद आया अरे यार सुबह की तो खाई नहीं या सुबह की ली नहीं, तो भूल जाओ उसे, फिर, फिर अपनी आगे की डोज कंटिन्यू करो। Never take 2 doses at the same time, दो डोज एक साथ मत लो। देखो वही सारी बातें तो लिखी हुई है जो हमने ऊपर डिस्कस कर ली। Problem you may have from using this medicine, क्या क्या प्रॉब्लम आपको आ सकती है ये वाली मेडिसिन को यूज करते वक्त। This medicine will help your mouth but it may cause some other problem, ये तुम्हारे मुंह में छाले वगैरह ठीक करेगी बट कुछ और दिक्कत पैदा कर सकती है। This problem may go away as your body gets use to the medicine, और ये दिक्कत शुरुआत में हो सकती है लेकिन जैसी, अ, 2-4 घंटे में जब बॉडी एडजस्ट कर लेगी तो ये प्रॉब्लम दूर हो जाती है। But you must tell your doctor if you get a runny tummy, ठीक है ना, आपको अपने डॉक्टर को जरूर बताना है। रनी टमी एक तरह से पेट में गुड़गुड़ाहट है या हो रहा है करके डायरिया टाइप का लग रहा है आपको। Feel like being sick and vomiting, vomiting जैसा लग रहा है, बीमार जैसा लग रहा है। गेट स्टमक पेन, पेट के अंदर दर्द हो रहा है, तो आपको अपने डॉक्टर को जाके बताना कि भाई हमने ये मेडिसिन खाई है और ऐसी ऐसी दिक्कत आ रही है, ठीक है। If you need to know anything else about your medicine और the pain in your mouth please speak to your doctor, nurse और फार्मासिस्ट। अब इसके अलावा भी अगर आपको कुछ बातें जाननी है तो आप अपने डॉक्टर या फार्मासिस्ट से बात करें। तो ये पीआईएल में काफी है, हमको पेशेंट के बारे में जितनी बातें बतानी थी, पेशेंट को बतानी थी दवाई के बारे में, उतनी पता चल गई, क्योंकि पेशेंट को इससे ज्यादा इंटरेस्ट भी नहीं होता है दवाई में कि क्या है, क्या उसका मोड ऑफ एक्शन है, उससे उससे मतलब भी नहीं होता ज्यादा। बात समझ में आ गई।
तो यहाँ पर अगर हम बात करें पीआईएल के यूज के बारे में, तो सेम यूज जैसे पे-, अ, patient package insert का यूज था, तो यहाँ पे भी वही सारे यूज हो जाएंगे, बस केवल क्या रहेगा, हर जगह पेशेंट आ जाएगा। क्या मिल रहा है यहाँ पे, good quality source of, good quality sources of medication and health information. दवाई के बारे में और हेल्थ के बारे में देखा यहाँ पे कितनी सारी इंफॉर्मेशन है, वो सारी, अ, इंफॉर्मेशन हमें एक जगह मिल जाती है। Pill provide information to patient about the administration, कैसे लिया जाए हमने देखा है ना, किस प्रकार से दवाई को लेना है, यहाँ सारी बातें लिखी हुई हैं। तो अबाउट द एडमिनिस्ट्रेशन, प्रिकॉशन क्या होने चाहिए सब लिखा हुआ है, साइड इफेक्ट क्या होते हैं if their prescribe medicine, side effect of their prescribe medication, तो इस मेडिकेशन को कैसे लेना है, क्या प्रिकॉशन होनी चाहिए, क्या साइड इफेक्ट होनी चाहिए, वो सारी बातें हमें यहाँ मिल जाती हैं। Good practice to increase patients education, ये एक अच्छा तरीका है पेशेंट को एजुकेट करने का। Reading PIL patient can understand their diagnosis treatment. अब जब इस पीआईएल को पढ़ता है तो वो अपनी डायग्नोसिस की क्या बीमारी है, क्या ट्रीटमेंट है, क्या प्रोग्नोसिस है, क्या उसके उपचार के तरीके हैं, विद मच मोर क्लैरिटी, एकदम अच्छी भाषा में उसे यहाँ सारी चीजें समझ में आ जाती हैं। It is a part of health promotion, कहीं ना कहीं ये हेल्थ प्रमोशन का एक हिस्सा है। It is use to encourage patient for their better participation in managing long term condition. यह एक अच्छा तरीका है जब पेशेंट को लॉन्ग टर्म कोई मतलब लंबे समय से दवाई खानी है तो पीआईएल एक बहुत अच्छा तरीका होता है। एक तरह से हर समय उसके पास एक इन्फॉर्मेशन मौजूद रहती है, उसे हर बार फार्मासिस्ट के पास नहीं जाना है कुछ चीज़ें जानने के लिए, वो हमेशा पीआईएल के रूप में उसके सामने मौजूद रहती हैं। Use to support pharmacist patient counselling, कहीं ना कहीं ये फार्मासिस्ट पेशेंट की जो काउंसलिंग है उसमें बहुत बड़ा रोल प्ले करती है। Help to improve treatment outcome, कहीं ना कहीं जो ट्रीटमेंट है उसका जो इफेक्ट है उसको इंप्रूव करती है तो उसके आउटकम यानी कि रिजल्ट अच्छे आते हैं, ठीक है। Help to create patient awareness of the benefits of their medication, तो पेशेंट की जो अवेयरनेस है रिगार्डिंग द मेडिकेशन के बेनिफिट को लेकर के, रिगार्डिंग मेडिकेशन बेनिफिट, उसको लेकर भी कहीं ना कहीं ये हेल्प करता है। कौन? पीआईएल। लास्ट में मैंने एक चीज लिख दी है कि difference between PPI and PIL, है ना, थोड़ा बच्चा कंफ्यूज होता है कि पीपीआई और पीआईएल को हम कैसे मतलब डिस्टिंग्विश करें, तो सिंपल सी बात समझनी है हमें। Package inserts is a document defining information that is supplied with the prescription drug product. जो पैकेज इंसर्ट्स होते हैं ये डॉक्यूमेंट होते हैं, अ, डॉक्यूमेंट जो इंफॉर्मेशन को डिफाइन करते हैं, हम्म, क्या है, package insert is the document defining information that is supplied with, जो कि सप्लाई होते हैं विद प्रिस्क्रिप्शन ड्रग। प्रिस्क्रिप्शन मतलब जिनको डॉक्टर प्रिस्क्राइब करते हैं। The PI is intended for the use by health care professional. जो पैकेज इंसर्ट्स हैं, ठीक है, नो डाउट कोई पढ़ा लिखा पेशेंट है तो उसका यूज कर सकता है, अदरवाइज उसका main purpose health care professionals के लिए है, यानी कि डॉक्टर्स और फार्मासिस्ट नर्सेस के लिए। While patient information leaflet PIL is a document defining information, जो इंफॉर्मेशन को डिफाइन करता है, that is supplied with non prescription drug.
प्रोडक्ट, यानी कि स्पेशली किन के अंदर है ये, जो कि नॉन ओटीसी ड्रग हो गए, है ना, नॉन जो कि ड्रग नॉन प्रिस्क्राइब होते हैं, प्रिस्क्राइब नहीं किए जाते हैं, उनके अंदर स्पेशली तो मुद्दा पीआईएल रहता है, ठीक है ना। पीआईएल किसके लिए हो गया, स्पेशली पेशेंट के लिए, और patient package inserts या पीपीआई किसके लिए हो गया, ये हेल्थ केयर प्रोफेशनल के लिए, ठीक है ना। बट नो डाउट कहीं ना कहीं इन दोनों की बाउंड्री हल्की सी ओवरलैप करती है। ओवरलैप मतलब ये ऐसा जरूरी नहीं कि बिल्कुल ही हेल्थ केयर के लिए है और ये बिल्कुल ही पेशेंट के लिए है, ठीक है। बट एक मोटे तौर पे अंतर देखा जाए तो हमने देखा भी था कि जो पीपीआई थे उसके अंदर जो इंफॉर्मेशन थी वो सारी साइंटिफिक इंफॉर्मेशन थी। क्लियर है बातें? तो दिमाग में एक एकदम डिफरेंस क्लियर रखोगे यहां पर। और ये लेक्चर भी हमारे यहां पर क्या होता है, खत्म हो जाता है, ठीक है ना। तो ये चैप्टर भी हमारा खत्म हो जाता है। इसके नोट्स आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक, पीडीएफ का लिंक दे दिया जाएगा, ठीक है। मेरा नंबर है, कोई प्रॉब्लम आए तो कॉल करना। ये अपना ऐप है जिसको काफी सारे बच्चे यूज कर रहे हैं और आप लोग भी इसको यूज कर सकते हैं। बात बाकी सबसे जरूरी चीज रिवाइज करना है, पढ़ाई करनी है। All the best.